Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो प्रैक्टिस सेशन के लिए हम चला रहे हैं पीजीटी मैथमेटिक्स सॉल्व पेपर 2017 और देखेंगे। इसके पहले हालांकि हमने इसकी सीरीज़ के कुछ paper number one, paper number two, paper number three और पेपर नंबर फोर यानी कि चार अपलोड कर रखे हैं। अब देखते हैं कि कुछ और क्वेश्चन बच गए इसमें हंड्रेड क्वेश्चन पूछे गए थे इस साल, तो देखेंगे कुछ इसके बेहतरीन क्वेश्चन इस सीरीज़ के, केवीएस सीरीज़ के। तो आइए सॉल्व करते हैं। देखिए, तो जो पहला क्वेश्चन है वो हमारे पास में ये आपके सामने स्क्रीन पर दिया गया है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमें, वैसे मैंने क्वेश्चंस के सोल्यूशन तैयार कर रखे हैं जिससे कि वक्त कम से कम लगे, फिर भी देखते हैं। आइए, तो पहला क्वेश्चन कह रहा है if A B equals to zero. Question को ध्यान से बहुत पढ़िएगा, ट्रेमेंडस प्रेशर होता है। मैं कहूँगा आपसे कि फिफ्टी परसेंट गलतियाँ जो होती हैं वो क्वेश्चन को गलत पढ़ने की वजह से भी होती हैं इस एग्जाम में। Okay, so if A B equal to zero, A equal to this दिया है, बी इक्वल टू this दिया है, then it theta minus phi का मॉड आपको फाइंड करना है। Okay, so A B equals to zero दिया गया है, तो आप एक काम करिए, जब सारे एलिमेंट जीरो होते हैं तो आपको चारों एलिमेंट से पेयरिंग करके दिखाने की जरूरत नहीं, केवल एक एक एलिमेंट ले, first row first column. Okay, इस तरीके से। तो cos square theta into cos square phi, फिर ये वाला element cos theta sine phi into cos phi sine phi, cos theta sine phi into cos cos phi sine theta, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये हम इसको लिख सकते हैं cos theta into cos phi plus sine theta into sine phi की फॉर्म में इसको लिखा जा सकता है। अब देखिए, यदि मैं इसको कंपेयर कर दूं इक्वल टू जीरो से तो क्या बन जाएगा, cos theta into cos phi, और ब्रैकेट में यदि मैं कॉमन ले लिया मैंने कॉस थीटा कॉस फाई, तो cos theta cos phi plus sine theta sine phi, जिसको मैं कॉस थीटा कॉस फाई को जीरो के साथ नीचे ले गया तो वो जीरो बन गया, and cos theta cos phi into sine theta sine phi equal to zero, so cos of theta minus phi equal to pi by two, मतलब आंसर क्या हो गया, theta minus phi equal to pi by two. तो करेक्ट आंसर इसका कितना आएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। बहुत ईजी क्वेश्चन था ये। ये देखिए, ये रहा इसका विधिवत सोल्यूशन, मगर इतना ज़्यादा मेहनत करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सीधे एक पॉइंट से इसको सॉल्व कर लेना है। डन। चलिए देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि in how many ways 846 can be written into the two factors, मतलब 846 को आप दो फैक्टर के रूप में कितने तरीके से लिख सकते हैं। तो इसके दो तरीके हैं कि सबसे पहले आप 846 को क्या करो, फैक्टराइज कर लो, जैसे मैंने यहाँ फैक्टराइज कर रखा है, और फैक्टराइज करने के बाद क्या आ गया, two into three into three into seven. अब मैंने इसके पेयर बनाने शुरू करे तो two into three into three into seven, तो सबसे पहले तो जो है भाई कि इसको सॉल्व करने पर कितना आ रहा है, 846 आ रहा है। तो पहला पेयर तो बन जाएगा जो मैंने सबसे नीचे लिख रखा है 846 इंटू वन, ये पहला पेयर तो यही बन जाएगा। और अब इसके बाद पेयर करना शुरू कर दो, तो दो दो के जोड़े ले लिया आपने, तो टू इंटू थ्री और थ्री इंटू फोर्टी सेवन, तो सिक्स इंटू वन फोर्टी वन बन गया। अगर टू को बाहर कर दिया आपने तो टू इंटू फोर ट्वेंटी थ्री बन गया। अगर टू और फोर्टी सेवन को बाहर कर दिया तो कितना बन गया, नाइन्टी फोर इंटू नाइन बन गया। फोर्टी सेवन को अकेला छोड़ दिया तो फोर्टी सेवन इंटू एटीन बन गया। ये तो मैंने बता ही दिया। और इसके बाद अगर आपने थ्री को अकेला छोड़ दिया तो थ्री इंटू टू एट्टी टू बन गया। इस तरीके से टोटल कितने पेयर बन गए, सिक्स पेयर बन गए। तो ये तो छोटी सी, चलो यहाँ पे तो कम फैक्टर थे तो अभी तो आपने जमा लिया है, बट अगर ज़्यादा फैक्टर हुए तो फिर आप कैसे करोगे, प्रॉब्लम यहाँ पे आती है। तो एक आपको ज़बरदस्त मैं शॉर्ट ट्रिक यहाँ पे बता रहा हूँ। देखिए शॉर्ट ट्रिक क्या है यहाँ पे इसको करने की, जैसे कि 846 है तो आप इसको ये किस चीज़ की शॉर्ट ट्रिक है, मतलब कि पेयर ऑफ फैक्टर्स की। ओके, पेयर ऑफ फैक्टर्स की मैं बता दूं आपको, पेयर ऑफ फैक्टर्स की शॉर्ट ट्रिक है। तो इसको कहते हैं कैसे कि देखिए 846 है तो टू इन टू की पावर वन, थ्री की पावर टू इंटू फोर की पावर वन। तो आपने पढ़ रखा है कि टोटल नंबर ऑफ फैक्टर के तरीके कितने होते हैं। ओके, वन प्लस वन जितनी पावर्स हुआ करती हैं, वन प्लस वन, फिर इसके बाद टू पावर है तो टू प्लस वन, और इसके बाद वन पावर है तो वन प्लस वन। तो इसको सॉल्व करने पर two into three into two that is equal to कितना आ गया, ट्वेल्व। अब देखिए आपको देखना है कि number of pair of factors निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले इसको एन सपोज कर लिया अपन ने, है ना, इसको अपन ने क्या सपोज कर लिया है, एन सपोज कर लिया है। अब देखो कि एन है इवन की ऑड है, अगर इवन है तो क्या लगेगी trick, answer pair of factors कितने आएंगे, एन बाई टू। ओके, और अगर ऑड है तो क्या लगेगी trick, N plus one by two. तो फिलहाल यहाँ पर एन की वैल्यू कितनी आ रही है, ट्वेल्व आ रही है, जो कि इवन है, और इवन होने की वजह से इस पर ट्रिक क्या लग जाएगी, twelve upon two that is equal to six. तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, सिक्स फैक्टर होगा। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका है बिल्कुल सही six factor, option number three is the correct answer. Okay done. Okay everyone, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 क्या दिया है, what is the remainder when 4 to the power 1000 is divide by 7। Okay, अब नेचुरल मेथड से तो भाई कर पाना ये बहुत ही मुश्किल होता है। 4 टू the power 1000 कैसे लिख पाएंगे, तो ये इसको करने के लिए एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर है, ट्रिक कह लो प्रोसीजर कह लो, उसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो करना क्या पड़ता है कि सबसे पहले आप देखो सेवन, सेवन किसको डिवाइड कर पाएगा, एक लीस्ट नंबर देखो तो सेवन जो है एट को डिवाइड कर पाएगा, नाइन को कर पाएगा, टेन को कर पाएगा। तो आप क्लोज टू क्लोज पहुंचने की कोशिश करो, उसके पास से पास पहुंचने की कोशिश करो। So four to the power one thousand upon seven को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू टू the power two को टू का स्क्वायर की पावर वन थाउजेंड, यहाँ से टू की पावर टू थाउजेंड कर लिया। अगर मैं टू की पावर टू थाउजेंड में मैंने थ्री का डिवाइड किया तो कितना आ गया, सिक्स सिक्सटी सिक्स प्लस टू। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, टू की पावर टू थाउजेंड को टू की power three times sixty six six sixty six into two की पावर टू। अब देखिए ये जो सेवन है, सेवन को कुछ इस तरीके से एडजस्ट करना है कि आपको दोनों के ये जो बेसेस हैं इनमें आपको डिवाइड करना है, जो दोनों के नंबर बन रहे हैं। तो देखिए टू की पावर थ्री का जो नंबर क्या जनरेट होगा, वो एट जनरेट होगा। ओके, और टू की पावर फोर, टू का जो नंबर जनरेट होगा क्या जनरेट होगा, फोर होगा। ओके, पावर लगे रहने दीजिए जितनी भी पावर आनी है। देखिए सेवन में कितने बार डिवाइड करेंगे, वन बार डिवाइड जाएगा। ओके, सेवन में कितने बार डिवाइड किया, वन, वन बार जाएगा। और पावर कितनी लगी हुई है, सिक्स सिक्सटी सिक्स, तो कितने बार भी पावर फोल्ड कर जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पे। ओके, सो रिमाइंडर एसेंशियली कितना बचा, तो देखिए पहले पार्ट से जो इसका रिमाइंडर बच करके आया, इतने वाले पार्ट से जो इसका रिमाइंडर बच करके आया वो कितना आया, वन। और फिर सेवन में फोर का डिवाइड किया तो सेवन में फोर का डिवाइड किया तो डिवाइड तो जाना नहीं है, तो रिमाइंडर कितना बचा, फोर। इस तरीके से दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया आपने, तो इसका करेक्ट आंसर कितना आएगा, इसका आंसर आएगा बी ऑप्शन जो कि फोर है। ओके, ये इसका सिस्टमेटिक तरीका बुक वालों की तरफ से लिखा हुआ है, इसको भी आप देख सकते हैं। तो करा वही है, यहाँ पे भी देखिए सबसे पहले इसने क्या कर लिया, फोर की पावर टू को सिक्सटीन लिख दिया, बट मैंने डायरेक्टली टू की पावर टू इंटू टू की पावर थ्री कर लिया था, ये ज़्यादा यहाँ से समझ में आएगा आपको मेरे वाले मेथड से। फिर इसके बाद फोर इंटू एट की पावर वन सिक्सटी सिक्स, इसमें तो डिवाइड जाना नहीं है, तो इसका रिमाइंडर कितना जनरेट होगा, फोर, और इसका रिमाइंडर कितना जनरेट होगा, फोर मल्टीप्लाई बाई वन, तो आंसर इक्वल टू कितना हो जाएगा, फोर। बीच में क्या आएगा, साइन रहेगा, बीच में मल्टीप्लाई करेगा, गलती से प्लस माइनस का मत कर दीजिएगा। So this is done.
ओके, चलिए दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है if T N denotes the nth term of the series then this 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 this, तो आपको ये आपको टी फिफ्टी बताना है कि क्या सीरीज दी गई। तो देखिए सबसे पहले ऐसे क्वेश्चंस में मैं आपको बताऊं कि थोड़ा सा ऑप्शंस को विजिट करा करिए तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं आइडिया लगता है, क्योंकि मेरी तो प्रैक्टिस हो चुकी है इसलिए मेरे को ये क्वेश्चन समझ में आने लग गया है और बड़ी जल्दी से आंसर दिख रहा है। बट आप पहली बार अगर देख रहे हैं और आपने पहले कभी लगाया नहीं है तो इसको सोचने में, इसका पैटर्न सोचने में थोड़ी आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो देखिए इसमें क्या किया करिए, इसको थोड़ा पैटर्न पहचानने के लिए इसको हम कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। ओके, सोल्यूशन की ओर आगे बढ़ते हैं, देखिए कैसे करेंगे। तो ये आपने सोल्यूशन इस तरीके से मैंने लिख रखा है यहाँ। देखिए पहला टर्म क्या है, टू है, तो मैंने लिखा T one equal to two. दूसरा टर्म थ्री है, तीसरा टर्म सिक्स है, चौथा टर्म इलेवन है, पांचवा टर्म कितना है, सोलह है अपने पास में। ओके, तो मेरे को क्या दिख रहा है, मेरे को ये दिख रहा है देखिए टी फिफ्टी, और इन लोगों ने हिंट में क्या दे रखा है, T fifty is equal to fourteen n square plus two, मतलब जो टर्म है उसका स्क्वायर या उससे एक कम का स्क्वायर। तो मैंने फीलिंग पकड़ने की कोशिश करी कि क्या देखिए तीन जो है क्या बनेगा, वन प्लस टू बनेगा, छः क्या बनेगा, चार प्लस टू बनेगा, इलेवन क्या बनेगा, नाइन प्लस टू बनेगा, और एटीन क्या बनेगा, सिक्सटीन प्लस टू। अब सिक्सटीन प्लस टू को पकड़िए देखिए जरा, तो ये क्या हो जाएगा, फोर का स्क्वायर प्लस टू, मतलब एक कम का स्क्वायर, मतलब जिस टर्म की बात हो रही है उससे एक कम नंबर का स्क्वायर प्लस टू। यदि फोर की बात कर रही है या T four equal to nine plus two, तो क्या है वो थ्री का स्क्वायर प्लस टू। इस तरीके से अगर मैं एंथ टर्म की बात करूँ तो क्या हो जाएगा, एन माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस टू। तो इस तरीके से यदि मैं पचासवें टर्म की बात करूँ तो फिफ्टी माइनस वन का whole square plus two, that is equal to forty nine का स्क्वायर प्लस टू। तो आंसर इसका कितना हो जाएगा, डी। तो ये मेथड है जो मैंने इसको करा इस तरीके से, काफ़ी सिंपल है। और अगर आप इसके सोल्यूशन को देखोगे तो ये बिल्कुल ही बड़ा डिफिकल्ट टाइप का सोल्यूशन दे रखा है एस एन वगैरह लगा करके। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि भाई इस तरीके से मत आप करिए, है ना, आप जो मेथड में मैंने बताया है उसके ऊपर आप स्टिक रहिए। चलिए, सो ये हो गया question done, so this is done. So correct answer 66 का क्या है, डी। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the sum of the first ten terms of the series one upon twenty one plus one upon seventy seven plus one upon sixty five and so on. इस सीरीज का आपको सम फाइंड करना है। और ध्यान से देखिए यहाँ पर कितने टर्म्स का सम फाइंड करना है आपको, टेन टर्म्स का। ओके, टेन टर्म्स का सम फाइंड करना है, इन्फाइनाइट टर्म्स की सीरीज दी हुई। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, देखिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं इस क्वेश्चन में ये जो सीरीज़ मुझे दी गई है, क्योंकि इसमें एंडलेस काउंटलेस सीरीज़ है तो मैं इसको एस इन्फिनिटी मान लेता हूँ, मतलब ये इन्फाइनाइट सीरीज़ है। ओके, फिर देखिए मैं क्या लिखता हूँ, S infinity equal to one upon three into seven plus one upon seven into eleven plus one upon eleven into fifteen up to up to up to infinity. अगर मैं पहली सीरीज़ देखूँ तो थ्री सेवन इलेवन क्या बन रहे हैं, ए पी बन रहे हैं, जिसका एन टर्म निकलेगा कितना, फोर एन माइनस वन। और दूसरी सीरीज मेरे पास क्या बन रही है, सेवन इलेवन फिफ्टीन, जिसका एन टर्म कितना निकलेगा, four n plus three. Okay, आप चेक करके भी देख सकते हैं, एन इक्वल टू वन डाल देंगे तो पहले में थ्री निकल आएगा, दूसरे में एन इक्वल टू वन डालने पर कितना सेवन निकल आएगा, मतलब हमारी सीरीज सही है। तो इस सीरीज़ का जो एनवा टर्म बनेगा कितना बनेगा, one upon four minus one into one upon four n plus three. और क्योंकि दस टर्म्स तक के फाइंड करने की बात की गई है तो दसवां टर्म निकाल लीजिए, one upon thirty nine into one upon forty three. चलिए अब सीरीज़ पे वापस आइए, देखिए क्या था। तो हमें एस टेन तक का सम निकालना है, मतलब one upon forty nine into one upon forty three, यहाँ तक हमें चलना है।
Okay, so one upon four मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए वन अपॉन सेवन और वन अपॉन थ्री यहाँ पे दिया गया है, तो मैं इसको इस तरीके से विशेष तरीके से लिख सकता हूँ, one upon three minus one upon seven, और ऐसा करूँगा तो न्यूमरेटर में कितना बचेगा फोर, और उसको कैंसिल करने के लिए मेरे को कितना पड़ेगा, करना पड़ेगा वन बाई फोर डिवाइड करना पड़ेगा, because seven minus three equal to four आ जाएगा, बट मेरे को one upon seven into three चाहिए तो फोर से फोर कैंसिल। सिमिलरली यहाँ पे फोर का डिवाइड और फोर का मल्टीपल फोर ऊपर बचेगा। सो आप यहाँ पे one upon three minus one upon seven, one upon seven minus one upon eleven, one upon eleven minus one upon fifteen up to dot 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 one upon thirty nine minus one upon forty three. तो देखिए जो सेकंड वाले टर्म है वो लगातार कैंसिल हो रहे हैं, पहले वाले टर्म वन अपॉन थ्री बच जाएगा, वन अपॉन फोर्टी थ्री बच जाएगा। So one upon three minus one upon forty three that is equal to forty three minus three upon one twenty nine. बाहर फोर बैठा हुआ है, फोर ने फोर्टी को कर दिया टेन बार, सो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा ten upon one twenty nine. So this is done. चलिए देखिए अगला क्वेश्चन बेहद रोचक है, बेहद बेहतरीन क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सेवेंटी क्वेश्चन आया है KVS का। A curve passing through the point one comma one is such that perpendicular distance from the perpendicular distance of origin from normal to the curve at any point P. Okay, मतलब कोई कर्व है, कर्व का नॉर्मल है और उस नॉर्मल में आप किसी नॉर्मल के पॉइंट में जो है, जिस पॉइंट पर वो नॉर्मल है, आप वहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं। ओके, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं उस पॉइंट पी पर जिस पॉइंट पर नॉर्मल खींचा गया है, और कह रहा है कि परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस है, है ना, point P and it is equal to the distance of point P from the x axis, और ये जो डिस्टेंस है एक्स एक्सिस से डिस्टेंस के बराबर है। एक्स एक्सिस डिस्टेंस क्या होता है, वाई कोऑर्डिनेट, तो वाई कोऑर्डिनेट के इक्वल है। तो आपको बताना है कि डिफरेंशियल इक्वेशन इस कर्व को रिप्रेजेंट करने वाला कैसा बनेगा। देखिए कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं जिनका काम होता है आपको भ्रमित करना, आपको मिसगाइड करना। ये वैसा ही क्वेश्चन मैं कह सकता हूँ कि ये आपको टोटली तरीके से मिसगाइड करने के लिए इस क्वेश्चन ने आपको दिया है। अगर आप इसको करेंगे तो आपकी थोड़ा सा टाइम खराब हो जाएगा। चलिए फिर मैं खैर, खैर मैंने करा रखा है। देखिए क्वेश्चन का क्या तरीका है, यहाँ पे कह रहा है कि एक आपके पास कर्व है, कर्व का कोई अता पता नहीं है। कह रहा है कर्व के किसी पॉइंट पर आपने नॉर्मल खींचा है, तो मान लीजिए ये देखिए कर्व है, अब ये कर्व के आप ये हो गया टेंजेंट, और कर्व के इस पॉइंट पर ये आपने क्या खींच दिया, नॉर्मल। ओके, ये नॉर्मल हो गया। ठीक है, अब देखिए थोड़ा ओरिजिन मेरा आगे बन चुका है। यदि ओरिजिन को थोड़ा सा आप शिफ्ट कर लें, मैं कोशिश करता हूँ शिफ्ट करने के लिए, शिफ्ट हो जाए तो बड़े मजे की बात होगी। लो भाई इसको शिफ्ट कर लूँ मैं आगे की तरफ। हम्म, perpendicular distance from the origin. चलिए शिफ्ट नहीं हो रहा, थोड़ा सा आइडिया ले लीजिए ऐसा करने का, ठीक है ना। इसको आप आइडिया ले लीजिए, इसको आइडिया से आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्या होने वाला है। देखिए ये वाली लाइन तो फिलहाल गायब कर दो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए अब समझिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि ये curve passing through the point one comma one, तो ये कर्व जो है वन कॉमा वन से ही पास हो रहा है, अच्छी बात है भाई।
अब कह रहा है कि इस कर्व के इस पॉइंट पर क्या है, कोई नॉर्मल खींचा गया, तो ये नॉर्मल है। ओके, अब कह रहा है इस नॉर्मल की जो है ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये देखो मैंने यहाँ से इसको ओरिजिन से मिला दिया है, मान लो ये नॉर्मल से इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। ओके, ओरिजिन से क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस किसके इक्वल है, ये मैंने इसको मिला दिया, देखो ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और ये ओरिजिन से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसका नाम ओ ले लो, तो जो पी से लेके ओ तक की दूरी वो किसके इक्वल है, एक्स एक्सिस से डिस्टेंस के। तो इस पॉइंट से एक्स एक्सिस की डिस्टेंस कितनी होगी, वाई कोऑर्डिनेट। तो मैंने क्या किया, मैंने क्या किया इस पॉइंट को कर्व के ऊपर जो बैठा हुआ पॉइंट है, मेरे को पता नहीं कर्व के ऊपर कौन सा पॉइंट बैठा हुआ है, मैंने मान लिया H comma K, H comma K, और एच कॉमा के पर मैंने बना डाला किसका, नॉर्मल का इक्वेशन। तो सबसे पहले नॉर्मल का इक्वेशन बनाने के लिए देखिए क्या होता है formula, let the equation of the normal at the point H comma K, y minus y one की जगह के खेल रहा है, equal to minus one upon d by d x x minus h, okay, y minus k equal to minus of d by d x by d y x minus h. Okay, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया, d by d x y minus k equal to minus छोड़ गया तो minus of x plus h, इसको x को इधर ले आइए तो x plus y d by d x equal to h plus k d by d x, ये आपका बन गया पहला इक्वेशन किसका, नॉर्मल की स्ट्रेट लाइन का, ये नॉर्मल की स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है। अब क्या कह रहा है कि नॉर्मल पर आपने ओरिजिन से परपेंडिकुलर डाला है और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस किसके बराबर है, एक्स एक्सिस से डिस्टेंस। तो फिलहाल एक्स एक्सिस से डिस्टेंस क्या होगी, वाई कोऑर्डिनेट यानी कि के, ठीक है ना। तो ये देखिए आपने ये इक्वेशन बना रखा था, इतना इतने तक हम आ चुके थे। अब कह रहा है इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई और किया गया है यहाँ पे, तो x plus y d by d x, x plus d by d x into y, क्या कर रहा हूँ मैं, इसको बना रहा हूँ a x plus b y plus c के फॉर्म में मैं लिख रहा हूँ इक्वल टू जीरो के फॉर्म में। तो x तो अकेला है, d by D x के साथ y आ गया और ये पूरी की पूरी पार्टी इधर आ गई, तो कितना हो गया माइनस ऑफ इसको कंप्लीट h है, h plus k d by d x equal to कितना जीरो। अब कह रहा है इस पर जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ओरिजिन से वो किसके इक्वल है, वाई कोऑर्डिनेट। तो वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है के, और ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो मैग्नीट्यूड ऑफ x की जगह जीरो, y की जगह जीरो कर दोगे तो सब कुछ जीरो हो जाएगा, minus h upon h plus k d by d x upon under root a square plus b square. तो भाई x का कोएफिशिएंट कौन है, वन, वन का स्क्वायर वन हो गया, और y का कोएफिशिएंट कौन है, डी बाई डी एक्स, तो डी बाई डी एक्स का होल स्क्वायर हो गया। सो यहाँ से इसको देखिए अब स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दीजिए, अगर आप स्क्वायरिंग बोथ साइड करते हैं तो h square plus k square d by d x square plus two h k d by d x equal to, यहाँ से देखिए इसको इसको भी स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, के स्क्वायर, के स्क्वायर का मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके होल स्क्वायर के साथ में, तो k square multiply by d by d x का होल स्क्वायर, ठीक है ना, k square plus k square. अब देखिए यहाँ से काटा कूटी कर दीजिए, ये टर्म और ये टर्म क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। हालांकि मैंने आगे पुट कर दिया है। और इक्वेशन को लोकस बनाने के लिए क्या करेंगे, एच की जगह एक्स और के की जगह वाई के जनरल फॉर्म में। ओके, तो एच की जगह एक्स रख दिया तो x square plus y square d by d x का स्क्वायर, और यहाँ भी क्या है y square d by d x का स्क्वायर, तो ये दोनों क्या हो गए, कैंसिल हो गए। चलिए अभी देखिए इसके आगे करते हैं, अब इसके आगे हमारा सोल्यूशन बनने वाला है। देखिए तो क्या बच जाएगा हमारे पास, हमारे पास बच जाएगा x square plus two x y d by d x is equal to कितना हो गया, वाई स्क्वायर, ठीक ना, ये हमारे पास आ गया।
X square plus two x y d by d x equal to हो गया वाई स्क्वायर, ठीक। तो हम कैसे लिख सकते हैं, two x y d by d x equal to y square minus x square. तो d by d x equal to y square minus x square upon two x y, यही हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन आ गया है। D y by d x equal to y square minus x square upon two x y. देखिए यहाँ पर अगर आप सोल्यूशन कर्व की वैल्यू फाइंड करते तो आगे हमको सॉल्व करना पड़ता और वो वन कॉमा वन जो दे रखा उसका शायद इस्तेमाल करना पड़ता, मगर हमें केवल यहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशन बनाने को बोला है। तो मैं आंसर एक बार मैच करा दूँ आपके लिए, है ना। D y by d x equal to x y square कितना आया था, x square minus y square upon two x y. तो इसका आंसर क्या है, ए है, है ना। चेक कर लें एक बार answer, x square minus y square, अच्छा थोड़ा सा उल्टा आ रहा है। D y by d x equal to y square minus x square आ रहा है मेरा, ठीक है ना। D y by d x equal to y square minus x square, देख लें, चलिए सोल्यूशन में देख लेते हैं क्या आ रहा है, बिल्कुल सही है। D y by d x equal to y square minus x square upon two x y. तो ये इस तरीके से एक होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन बन रहा है। यहाँ पर इस तरीके से आपको ये फॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी इसका जो बुकिश सोल्यूशन है वो आप देख लीजिए, कुछ इस तरीके से दिया हुआ है जैसा मैंने किया है। मैं एच कॉमा के लेकर के करने पर बिलीव करता हूँ क्योंकि उससे ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर होता है। यहाँ पर एक्स और वाई की फॉर्म में डायरेक्ट कर दिया गया है, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आपने जो मैंने मेथड किया है आप उस मेथड से करिए। चलिए अगला क्वेश्चन तो बहुत ही सरल है भाई। देखिए two tan inverse one upon five है, पाई बाई फोर है। पाई बाई फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, टेन इनवर्स वन लिख सकता हूँ। टेन इनवर्स वन लिख दूंगा तो बहुत आसान हो जाएगा। तो देखिए two tan inverse this plus pi by four को मैंने क्या लिख दिया, टेन इनवर्स वन। अब टेन के टेन के टू फॉर्म को सिंगल फॉर्म में बदल लो तो two tan inverse x equal to tan inverse two x upon one minus x square होता है, ठीक है। जिससे टेन इनवर्स क्या हो गया, फाइव बाई ट्वेल्व बन गया ये और टेन इनवर्स वन बन गया। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद तो सिंपल फार्मूला लगा दीजिए tan inverse a plus tan inverse b वाला। तो tan inverse five by twelve plus tan inverse one को सॉल्व कर दीजिए, tan inverse five by twelve plus one upon one minus five by twelve. तो कितना आ गया भाई साहब, बारह और पाँच सत्रह बटे बारह, और बारह में से पाँच गए सात बटे बारह, तो बारह से बारह कैंसिल हो गए। टेन इनवर्स टेन सत्रह बटे सात, तो करेक्ट आंसर कितना होगा, सेवनटीन बाई सेवन। डन। तो ये भी क्वेश्चन हो गया बड़े आराम से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 क्या आया था एग्जाम में, the vertices of the triangle are six comma zero zero comma six and six comma six. सबसे पहले देखो भाई इजी क्वेश्चन दिख रहा है, डायग्राम बना लो। एक कह रहा है कि जीरो कॉमा सिक्स मतलब यहाँ पर आएगा, और सिक्स कॉमा जीरो कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा, और कह रहा है कि और एक तीसरा वर्टेक्स क्या होगा, zero comma zero. Okay, the vertices of a triangle are six comma zero zero comma six and six comma six. तो रुक जाइए रुक जाइए, देखिए जो तीसरा वर्टाइसेस बोला जा रहा है वो सिक्स कॉमा सिक्स मतलब यहाँ पर बोला जा रहा है। ओके, आराम से आराम से। तो तीसरा वर्टाइसेस जो है वो यहाँ पे सिक्स कॉमा सिक्स यहाँ पर बोला जा रहा है। चलिए अब आपको बताना है कि इसके सरकम सेंटर और सेंट्रॉइड के बीच की दूरी बतानी। तो आपको सबको पता है कि ये 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री का हो ये हाइपोटेनस होगा, और हाइपोटेनस का जो मिड पॉइंट होता है वो क्या होता है, सरकम सेंटर हुआ करता है ना, क्योंकि सरकम सेंटर होता है राइट एंगल ट्रायंगल के हाइपोटेनस का मिड पॉइंट। तो इस तरीके से ये ट्रायंगल बन चुका है। ओके, सिक्स कॉमा सिक्स है, तो यहाँ का मिड पॉइंट निकाल लेंगे, तो मिड पॉइंट प्रॉपर्टी से ये कितना निकाल लिया आपने, थ्री कॉमा थ्री। ओके, फिर आपने सेंट्रॉइड निकाल लिया, कितना सेंट्रॉइड आ गया है, फोर कॉमा फोर। भाई थ्री कॉमा थ्री यहाँ बैठ रहा है, मतलब फोर कॉमा फोर कहाँ बैठेगा, थ्री कॉमा थ्री जो है मिड पॉइंट सरकम सेंटर यहाँ बैठ चुका है, मतलब फोर कॉमा फोर कहाँ बैठेगा, एक मिनट देखिए, वो समथिंग आगे बैठेगा, बाहर बैठेगा, है ना।
तो यहाँ पे जो सेंट्रॉइड होगा वो कहीं ना कहीं बाहर होगा, क्योंकि तीन के आगे चार होता मतलब यहाँ पर होगा। तो आपको कह रहा है इन दोनों के बीच की डिस्टेंस निकालनी है, तो फिर क्या बात बची भाई, फिर तो mid point sorry distance formula लगाइए और दोनों के बीच की फार्मूला डिस्टेंस निकाल लीजिए, बड़ा ही ईजी काम है। ये आ गया दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, रूट टू। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन बहुत आसान कह रहा है the number of real solution of the equation इतना, इसके रियल सोल्यूशन बताने, नंबर ऑफ रियल सोल्यूशन। तो इसमें दो केस बनेंगे, दो केस बनेंगे। सबसे पहले एक्स ग्रेटर देन जीरो और एक एक्स लेस देन जीरो। तो दो केस बना करके हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। पहला केस लिया हमने एक्स ग्रेटर देन जीरो, तो देखिए इक्वेशन बन गया x square minus three x plus two, और दोनों देखिए दोनों जो रूट आ रहे हैं जीरो से बड़े भी हैं, तो मतलब दोनों को कंसीडर किया जाएगा, क्योंकि कंडीशन क्या चल रही है एक्स ग्रेटर देन जीरो। और दूसरी कंडीशन ले लीजिए एक्स लेस देन जीरो, तो एक्स लेस देन जीरो लेने पे मॉड एक्स किसमें टूट जाएगा, मॉड एक्स ब्रेक हो जाएगा माइनस एक्स में, तो मॉड एक्स माइनस एक्स में ब्रेक हो गया, तो इक्वेशन क्या बन गया x square plus three x plus two equal to zero. Okay, और इसको लेने पर कितने दोनों ही निगेटिव आ रहे हैं, मतलब ये दोनों ही सेटिस्फाई कर रहे हैं। किसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, एक्स लेस देन जीरो को, मतलब टोटल यहाँ पर कितने रूट होंगे, दो और दो चार। ओके, तो इसका भी आंसर करेंट कंप्लीट हो गया, 82 का ऑप्शन नंबर फोर चार। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है question number 83, angle between the tangent to the curve, angle between the tangents to the curve this at the point two comma zero and three comma zero. तो भाई दो कर्व हैं आपके पास में, एक कर्व ये जा रहा है, एक कर्व ये जा रहा है, दोनों के बीच में जो टेंजेंट खींची गई है उनके बीच में एंगल निकालना। ओके, तो दोनों के बीच में टेंजेंट खींची गई है, पहले वाले की टेंजेंट खींची गई है किस पे, टू कॉमा जीरो पर, और दूसरे वाले की टेंजेंट खींची गई है किस पे, थ्री कॉमा जीरो पर। तो दोनों पर टेंजेंट का इक्वेशन बनाई जाइए, एक मिल जाएगा एम वन, एक मिल जाएगा आपको एम टू। आइए बनाते हैं। तो देखिए पहला वाला इक्वेशन अपने पास है y square y equal to x square minus five x plus six, differentiate करके वैल्यू पुट कर दी टू कॉमा जीरो, आंसर आ गया। दूसरा वाला जो कर्व है अपने पास में, अच्छा दूसरा कर्व भी वही है, है ना, उसी कर्व पर दो टेंजेंट, दूसरे कर्व पे भी टू एक्स माइनस फाइव ही होगा, और टू एक्स माइनस फाइव पर वैल्यू क्या पुट कर दी टेंजेंट की थ्री कॉमा जीरो, तो सिक्स माइनस फाइव मतलब कितना आ गया वन। तो साफ दिख रहा है भाई एम वन आया है वन और एम टू आया है कितना, एम वन है माइनस वन और एम टू कितना है वन, तो M one into M two equal to कितना होगा माइनस वन, मतलब दोनों टेंजेंट क्या होंगी एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगी, मतलब कर्व कैसे एक दूसरे के ऑर्थोगोनल भी कहे जा सकते हैं कि ये दोनों कर्व जो हैं एक दूसरे के ऑर्थोगोनल हैं, है ना। यस, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है a point is selected randomly from the interior of a circle, the probability that the point is closer to the centre than the boundary of the circle. भाई बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा दिमाग लगाया गया है। Interior of the circle, circle के अंदर आपकी पॉइंट सेलेक्ट किया गया है, कह रहा है कि प्रोबेबिलिटी निकालिए कि जिससे कि ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है वो कह रहा है कि probability that point is closer to the centre, centre से क्लोजर हो, तो भाई टोटल अगर रेडियस are है तो बीच में क्या बनेगा आर बाई टू। ओके, तो आर बाई टू, तो आपका फिजिबल एरिया मतलब जो वांछित रीजन है वो ये हो जाएगा आपका पास। ओके, और टोटल एरिया कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. तो ये जो प्रोबेबिलिटी निकलेगी ये एरिया के टर्म्स में निकलेगी। ओके, तो कैसे निकलेगी, प्रोबेबिलिटी इज इक्वल टू है ना आपके वाले आउटकम, फेवरेबल आउटकम वांछित बिंदु अपॉन टोटल बिंदु, तो फेवरेबल आउटकम कितना निकलेगा पाई आर बाई टू का स्क्वायर। ओके, तो pi into R by two का स्क्वायर निकलेगा और टोटल आउटकम कितना निकलेगा पाई आर स्क्वायर, तो इसको डिवाइड कर दीजिए तो आंसर आ जाएगा कितना वन बाई फोर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा the values of the interval zero to two pi such that matrix is skew symmetric matrix. तो अगर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता तो क्या प्रॉपर्टी होती कि इसके जो डायगोनल के एलिमेंट होते हैं वो क्या होते हैं, जीरो होते हैं। तो तीसरा तो जीरो है ही है, इसकी चिंता नहीं है, मगर इसकी और इसकी चिंता करनी पड़ेगी। Two sine theta minus one equal to zero, two cos theta minus three root three equal to zero. तो sine theta is equal to one by two and cos theta is equal to root three by two. Okay, sine theta is equal to one by two और cos theta equal to root three by two. तो एक काम करिए, दोनों को डिवाइड कर लीजिए, ठीक है ना। तो sine theta equal to one by two, cos theta equal to root three by two. तो वैसे कि एक चीज़ और तरीका है कि दोनों पॉजिटिव हैं, तो साइन थीटा पॉजिटिव और कॉस थीटा पॉजिटिव केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट में होते हैं। मतलब इसका जो एंगल जाएगा वो किस में जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों को सेटिस्फाई करने वाला एंगल कितना होता है, थर्टी डिग्री, यानी कि पाई बाई सिक्स। बाकी इनका बुक वालों का तरीका है, इससे भी आप निकाल सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, the number of common tangent to the circle. दो सर्कल दिए गए हैं, एक ये है एक ये है। आपको बताना है कि कॉमन टेंजेंट कैसे निकालते हो। तो कॉमन टेंजेंट के लिए क्या करना पड़ता है, सी वन सी टू निकालिए और आर वन आर टू निकालिए। तो चलिए देखिए, दोनों सबसे पहले क्या किया, C one C two R one R two निकाल दिया। पहला सेंटर है, सेंटर क्या बनेगा, जीरो कॉमा जीरो, रेडियस बनेगी टू। ओके, दूसरा सर्कल है, इसका सेंटर कितना बन जाएगा, इसका सेंटर बन गया माइनस जी माइनस एफ, यानी कि सेंटर बन गया थ्री कॉमा फोर, और रेडियस इसकी कितनी बन गई, सेवन। ओके, चलिए रेडियस इसकी बन गई सेवन। अब देखिए दोनों सेंटर के बीच की दूरी निकाल दीजिए, दोनों सेंटर के बीच की दूरी कितनी आएगी, दोनों सेंटर के बीच की दूरी आएगी पाँच। और इन दोनों देखिए सात और दो में क्या कोई रिलेशन दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है कि जो सेंटर के बीच की दूरी है सी वन सी टू जो है वो क्या है, वो R two minus R one के इक्वल है। R two minus R one के क्या इक्वल है, R one minus R two के इक्वल है। तो ऐसा कब होता है, जब सेंटर के बीच की दूरी दोनों रेडियस का डिफरेंस हो। सेंटर के बीच की दूरी जब दोनों रेडियस के बीच का डिफरेंस तब होता है जब दोनों सेंटर, दोनों जो दो सर्किल होते हैं इंटरनली लाई करते हैं। ओके, इंटरनली, और इंटरनली लाई करने पर कितनी, अरे भाई कहाँ चली गई टेंजेंट, इंटरनली लाई करने पर कितनी टेंजेंट खींची जा सकती है, तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे वन टेंजेंट। मेन चीज़ यहाँ पर ये नोट कर लीजिए कि C one C two equal to R one R two का मॉड हो या R two minus R one का मॉड हो तो कॉमन टेंजेंट जो होती है एक बनती है। ओके, नोट कर लीजिए C one C two equal to R one minus R two का मॉड, अगर ये चीज़ वेरीफाई हो रही है, प्रॉपर्टी लग रही है, तो बोलो क्या होगा, तो उस समय में केवल एक कॉमन टेंजेंट एग्जिस्ट करेगी। कितनी टेंजेंट होगी, वन कॉमन टेंजेंट उस समय में एग्जिस्ट करेगी। So this is done. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 87, two successive terms are in the expression one plus two x की power two n where coefficient are in the ratio one ratio four. कह रहा दो लगातार टर्म है, तो दो लगातार टर्म को आप क्या मान लीजिए, आर प्लस वन और आर प्लस टू टर्म मान लीजिए। तो पहला टर्म आपने मान लिया r plus one, r plus one term कितना होगा, two n C r x की पावर are. Okay, और जो आर प्लस टू टर्म होगा वो कितना होगा, two n C r plus one और एक्स की पावर आर प्लस वन। क्या कह रहा है ये कि तो जो दोनों टर्म हैं, ये आपके पास में दोनों टर्म जो है वो किस में है, इनका रेशियो कितना दिया है, वन रेशियो फोर। ओके, तो two n C r upon two n C r plus one equal to one ratio four. तो factorial two n factorial two n ऊपर से कैंसिल हो जाएगा, ऊपर वाले में फैक्टोरियल are, नीचे वाले में आर प्लस वन, और ऊपर वाले में factorial two n minus r और नीचे वाले में two n minus r minus one. Okay, तो किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे, आंसर आ रहा है r plus one upon two n minus r equal to one upon four, ठीक है, r plus one upon two n minus r equal to one upon four. तो इसको कंडीशन सॉल्व कर दिया तो एन और आर में एक रिलेशन आ चुका है हमारे पास कितना, two n equal to five r plus four, two n equal to five r plus four. तो हमसे क्या बोली गई है, क्वेश्चन किसकी पूछी गई है, है ना, तो हमसे बोला है टू सक्सेसिव टर्म्स, तो मतलब आपसे पूछी गई है कि आर की वैल्यू क्या होगी, है ना, लगातार वैल्यू क्या होगी, तीसरा चौथा पांचवा छठवां, है ना, चौथा पांचवा छठ सातवां और आठवां, तो ये सॉरी सिक्स्थ एंड सेवेंथ, आठवां तो है ही नहीं ना भाई ये ऑप्शन में। तो आपको बोला गया है कि आर की वैल्यू क्या होगी, है ना, जो आर की वैल्यू निकलेगी उसके हिसाब से अपन को टर्म्स आ जाएंगे। खैर तो देखिए यहाँ पर हमारे पास एन में एक रिलेशन आ चुका है, ठीक है ना। तो हमारे पास में ये जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, टू एन आ रहा है। टू एन मतलब इवन, टू एन मतलब कितना होगा, इवन होगा। तो चलिए हम केसेस बनाते जाते हैं। सबसे पहले हम आर की वैल्यू वन डालते हैं। तो आर की वैल्यू वन डालने पर देखिए टू एन इक्वल टू कितना आ गया, नाइन, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि वो तो इवन नंबर है, इवन नंबर कभी नाइन होता नहीं है, तो मतलब आर पॉसिबल नहीं होगा। ओके, चलिए अब आर की वैल्यू टू डाल दीजिए। तो आर की वैल्यू टू डालने पर five into two ten plus fourteen यानी कि टू एन इक्वल टू कितना हो गया फोर्टीन, यानी एन इक्वल टू कितना हो गया सेवन, मतलब टोटल टर्म्स कितने हो गए सेवन, और आर इक्वल टू कितना हो चुका है यहाँ पर आपने आर इक्वल टू टू डाला है। ओके, तो आर इक्वल टू टू पे एन इक्वल टू सेवन पे ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है, मतलब टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं सेवन। ओके, तो आर इक्वल टू टू आ रहा है, तो हमारे पास कौन कौन से टर्म्स थे, आर प्लस वन और आर प्लस टू थे ना, देख लीजिए एक बार, यस आर प्लस वन और आर प्लस टू। तो कौन कौन से टर्म्स इक्वल होंगे, T three r plus one यानी टी टू प्लस वन और टी फोर। ओके, तो टी थ्री और टी फोर जो होंगे, क्या कहा जा रहा है, इनके रेशियो वन रेशियो फोर में होंगे, किसके, थ्री के और फोर के। तो करेक्ट आंसर कितना हो गया, थ्री एंड फोर, एक तरीका। चलिए अगले देखिए, two r plus one five r की जगह टू रख दीजिए, आर की जगह टू रख दीजिए, देखिए तो फाइव इंटू टू टेन, अच्छा आर की जगह तो टू रख दिया ना, अब थ्री रख करके देखिए तो five into three fifteen, fifteen plus four कितना नाइनटीन, और टू एन कभी नाइनटीन हो से हो नहीं सकता है, मतलब आर की वैल्यू थ्री कभी जमेगी नहीं। अब आर की वैल्यू फोर डालिए तो five into four, five into four कितना हो गया ट्वेंटी, और ट्वेंटी प्लस फोर यानी कि twenty four, twenty plus four यानी कि ट्वेंटी फोर। तो आर की वैल्यू फोर डालने पर कितना आ गया, five into four, four plus four, twenty plus four twenty four, और एन इक्वल टू कितना आ गया टेन आ गया। तो एन इक्वल टू टेन जम रहा है कब, जब आर की वैल्यू आप फोर डाल रहे हैं ना, तो आर की वैल्यू फोर होने पर आर की वैल्यू जो है आपकी, आर की वैल्यू आपने क्या डाली है, फोर डाली है, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर। अब देखिए आर की वैल्यू फोर डालने पर आपके पास जो टर्म आएंगे वो कौन कौन से आएंगे, क्योंकि सेटिस्फाई तो कर रही है, तो आर की वैल्यू फोर डालने पर आपके पास आएंगे आर प्लस, आर की वैल्यू अगर आप फोर डाल रहे हैं तो आर प्लस वन था आपका कौन सा आएगा, फोर्थ टर्म आएगा, और आर प्लस आर प्लस वन के लिए आपका फोर्थ आ जाएगा और आर प्लस टू एथ के लिए आपके पास कौन सा आ जाएगा, फिफ्थ आ जाएगा, because are की वैल्यू कितनी आई है, फोर है ना। तो आर की वैल्यू अगर आपके पास फोर सपोर्ट कर रही है यहाँ पे, तो आर की वैल्यू फोर सपोर्ट करने पर एक है फोर प्लस वन, ओके, और एक आपके पास में कितना आ जाएगा, देख लीजिएगा एक बार क्या है क्वेश्चन में, हाँ फोर प्लस वन लिया है, फोर प्लस टू लिया है, तो फोर प्लस वन कितना होता है फाइव, और फोर प्लस टू लिया है कितना सिक्स, है ना। तो क्या सपोर्ट कर रहा है, फिफ्थ और सिक्स टर्म भी इसका सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसके दो ऑप्शन मिल रहे हैं, इसलिए क्वेश्चन को क्या है रिमूव कर दिया गया था, इस क्वेश्चन को मतलब गलत घोषित कर दिया गया था, है ना, क्योंकि इसका पहला ऑप्शन भी सही है और इसका दूसरा ऑप्शन भी सही है। चलिए आगे देखते हैं, क्या इसमें एन की कोई आर की कोई और वैल्यू पुट की जा सकती है। तो फाइव इंटू वन देख लिया हमने, सपोर्ट नहीं कर रहा था, फाइव इंटू टू सपोर्ट कर गया, फाइव इंटू थ्री सपोर्ट नहीं किया, five sorry five into four R की वैल्यू फोर सपोर्ट कर गई और फाइव सपोर्ट नहीं करेगी। आर की वैल्यू यदि मैं सिक्स डालता हूँ तो टू सिक्स ज़ा, टू सिक्स ज़ा कितना हो गया, तो सॉरी आर की वैल्यू सिक्स डाली ना, तो फाइव सिक्स ज़ा, फाइव सिक्स ज़ा thirty and thirty plus four equal to thirty four, तो thirty plus four equal to thirty four, ठीक है ना, thirty plus four equal to कितना हो गया थर्टी फोर, तो एन इक्वल टू कितना आ जाएगा सेवनटीन, एन इक्वल टू कितना आ जाएगा सेवनटीन। तो आर इक्वल टू मैंने क्या डाला है, आर इक्वल टू डाला है मैंने फाइव सिक्स, तो सेवेंथ एंड एट्थ टर्म भी सपोर्ट करेंगे। तो सेवेंथ और एट्थ ऑप्शन में है क्या, लो भाई सेवेंथ और एट्थ ऑप्शन में नहीं है, ओके यस, तो इसलिए यहाँ पर सेवेंथ और एट्थ ऑप्शन में नहीं, इसके दो ही आंसर करेक्ट जाएंगे, एक तो जाएगा आपका पहला और एक जाएगा आपका दूसरा। चलिए तो ये भी हो गया डन। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है universal set U for a set A and B has forty element. तो ए और बी का कोई यूनिवर्सल सेट है और उसमें कितने एलिमेंट है, फोर्टी एलिमेंट है। If N A equals to twenty five, N B equals to twenty, then the least value of N A intersection B, ठीक है ना। तो कह रहा है कि भाई यूनिवर्सल सेट किसका है, ए का और बी का, ठीक है ना, ए का और बी का। अब कह रहा है एन ए और एन बी जो है उसमें कितने हैं टोटल। देखिए अब अगर आप N A plus N B को इंडिविजुअल ऐड कर दें, एन ए और एन बी को इंडिविजुअल ऐड कर दें तो कितने आ जाएंगे पैंतालीस। एन ए और एन बी को इंडिविजुअल ऐड कर देंगे पैंतालीस। बट आपके लिखे देखिए यूनिवर्सल सेट में केवल कितने एलिमेंट है, फोर्टी एलिमेंट है, मतलब ये जो सेट है डिसजॉइंट नहीं होगा, ये सेट क्या होगा, ज्वाइंट होगा, ओके। तो यहाँ पर क्या हल होगी इसकी, इस तरीके से किस तरीके से होगा ये सेट चलेगा। देखिए टोटल कितने एलिमेंट बन रहे हैं, चालीस, टोटल एलिमेंट बन रहे हैं चालीस। इसका मतलब कि टोटल एलिमेंट अगर चालीस बन रहे हैं, जिसमें कि ये ए में पच्चीस एलिमेंट है और बी में कितने एलिमेंट है, बीस एलिमेंट है। बी में कितने एलिमेंट है, बीस एलिमेंट। ये कहे जा रहे हैं कि ए में पच्चीस एलिमेंट है और बी में बीस एलिमेंट है। इसका मतलब least value of A intersection B आपको बताना है।
तो देखिए इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। तो यहाँ पर दो सिचुएशन बन सकती हैं। एक पहली सिचुएशन में ये कहूँगा, देखिए यहाँ पर टोटल कितने एलिमेंट कहे जा रहे हैं, चालीस एलिमेंट कहे जा रहे हैं, तो 25 है और ये 20 है, अलग अलग हैं। परंतु यदि आपके पास देखिए यदि पाँच शेयर हो जाएंगे, पाँच क्या हो जाएंगे, शेयर हो जाएंगे, तो कम से कम पाँच की शेयरिंग हो सकती है। कम से कम पाँच जो है एलिमेंट अगर ओवरलैप कर जाएंगे तो टोटल आपके पास कितना बन जाएगा, यूनिवर्सल सेट में आपके पास चालीस एलिमेंट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि देखिए अगर पाँच अगर शेयर करेंगे तो पच्चीस में से यहाँ बचेंगे बीस और इधर बचेंगे पाँच पंद्रह और इधर आएंगे कितना पाँच, तो टोटल कितने हो गए, चालीस हो गए। ओके, तो चालीस एलिमेंट होने के लिए यहाँ पर कितने एलिमेंट को शेयर करना पड़ेगा, इंटरसेक्शन बी में कितने एलिमेंट आएंगे, कम से कम पाँच एलिमेंट आएंगे। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन यदि ये पूछ लिया जाए कि अधिकतम एन ए इंटरसेक्शन बी में कितने एलिमेंट हो सकते हैं, तो अधिकतम एन ए इंटरसेक्शन बी में कितने एलिमेंट हो सकते हैं, तो बीस के बीस एलिमेंट हो सकते हैं। वो ऐसा हो जाएगा कि ये सेट ए है और सेट बी जो है कि पूरा का पूरा, मतलब जितने बीस के बीसों एलिमेंट हैं वो ए के अंदर के आ जाएंगे। ओके, तो मतलब ए इंटरसेक्शन बी की जो मिनिमम वैल्यू होती है वो कितनी होती है, फाइव। ओके, और जो ए इंटरसेक्शन बी की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो कौन सी होती है, छोटा वाला सेट की वैल्यू, जितने छोटे वाले सेट में एलिमेंट होते हैं। तो यदि आपसे कोई बोले कि maximum of value of N A intersection B बताना है तो आपको यहाँ पे कितना बताना पड़ेगा, छोटा वाला कौन सा है, बीस, तो इसका आंसर हो जाएगा बीस। और मिनिमम वैल्यू आपको बतानी है तो कौन सी बताएंगे, पाँच बताएंगे। तो ये थोड़ा सा मैंने वेन डायग्राम से आपको इसका पूरा रेजोल्यूशन दे दिया है, बाकी इसका मेथड सोल्यूशन इस तरीके से लिखा हुआ है जो कि थोड़ा सा मेरे को अच्छा नहीं लगा। चलिए खैर अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त है, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का क्वेश्चन है। If one of the line M Y square plus one minus M square into X Y minus M X square equal to zero is a bisector of the angle between the lines x minus y equal to zero then the value of m. देखो भाई क्या कह रहा है कि इसमें से ये जो लाइन है, इन दोनों लाइन में से कोई एक लाइन, क्योंकि क्यों ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, कह रहा है इन दोनों लाइन में से जो स्ट्रेट लाइन है वो क्या है, इसका बाइसेक्टर है, X Y equal to zero. तो X Y equal to zero क्या है, X Y equal to zero है, X equal to zero and Y equal to zero. X equal to zero का मतलब वाई एक्सिस और वाई इक्वल टू जीरो मतलब एक्स एक्सिस, मतलब इनका बाइसेक्टर। ओके, तो वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस के दो बाइसेक्टर होते हैं, एक होता है वाई इक्वल टू एक्स और एक होता है y equal to minus x, ठीक है ना। तो दो बाइसेक्टर हुआ करते हैं। तो मैं क्या करता हूं, अगर y equal to x bisector है और y equal to x bisector represent कर रहा है इसको, मतलब ये सेटिस्फाई भी करेगा, तो मैं यहाँ पर क्या रखता हूँ, y की जगह मैं x रख देता हूँ। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। देखिए इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए क्या कंडीशन दी गई है, ठीक है। तो चलिए इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए क्या था क्वेश्चन, एम वाई स्क्वायर, तो मैंने क्या पुट किया, मैंने कहा y इक्वल टू एक्स रख देता हूँ, तो ये हो जाएगा m x square plus one minus m square, okay, x into x हो गया एक्स स्क्वायर और minus m x square equal to कितना हो जाएगा जीरो, इससे ये कैंसिल हो गया। ओके, तो यहाँ से देखिए one minus m square One minus m square into x square equal to zero, इसका मतलब क्या हो जाएगा, एम स्क्वायर माइनस वन, नहीं नहीं, one minus m square equal to zero, मतलब एम इक्वल टू कितना हो जाएगा, प्लस माइनस वन। तो यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी, m equal to plus minus one. देखिए है क्या ऑप्शन में, then the value of m, तो दो ऑप्शन दिए गए हैं अपने पास में, प्लस माइनस वन था तो करेक्ट ऑप्शन इसका कितना हो जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा इसका। ओके चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि the minimum value of the value of the quadratic equation, इसकी मिनिमम वैल्यू आपसे पूछी जा रही है। तो भाई देखिए इसकी मिनिमम वैल्यू हम निकाल लेते हैं, कई तरीके होते हैं हालांकि निकालने के, मगर मेरा जो मन कह रहा है वो कह रहा है कि थ्री कॉमन ले लूँ अगर मैं यहाँ से, तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा। Okay, x square minus two x हो जाएगा। Okay, x square minus two x के लिए मेरे को क्या यहाँ पे जरूरत पड़ेगी, मेरे को यहाँ पे वन की जरूरत पड़ेगी, ठीक है ना, वन की जरूरत पड़ेगी। तो थ्री वन जा कितना हो गया थ्री, तो इधर पे कितना छूट गया, इधर पे छूट गया फाइव, तो ये बन गया three into x minus one का होल स्क्वायर प्लस का कितना फाइव। कौन सी वैल्यू बोल रही है, मिनिमम वैल्यू। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ये पार्ट हद से हद क्या हो सकता है, जीरो। ओके, तो मतलब इसकी वैल्यू हमेशा जो होगी इसने पार्ट की जीरो से बड़ी ही आएगी और प्लस कितना फाइव, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू सपोर्ट करेगी कितनी होगी, फाइव सपोर्ट करेगी। ये देखिए तरीका करने का है ना, इसको इस तरीके से कंप्लीटिंग the square method से कर लिया। होंगे आपके तरीके कुछ अलग होंगे, मेरे तरीके जो है मैंने उनसे आपको बताया है। कोई डाउट हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन भाई सिंपल स्टैटिस्टिक्स का क्वेश्चन है। The weighted mean of the first n natural number whose weights are proportional to the corresponding number. मतलब पहला नंबर जो है उसका वेट है वन, दूसरा नंबर जो है उसका वेट है टू और तीसरा नंबर जो उसका वेट है थ्री और एनवा जो नंबर है उसका वेट कितना है, एन है। तो आपको बताना है कि वेटेड मीन क्या होंगे। चलिए तो वेटेड मीन का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए वेटेड मीन का फॉर्मूला होता है x one W one plus x two W two plus x three W three upon में कितना हो जाता है W one plus W two plus W three up to n. तो देखिए यहाँ पे डेटा फर्स्ट है एक्स वन, इसका वेट भी वन है, टू का टू है, थ्री का थ्री है, एन का एन है, एन डेटा है, तो ऊपर क्या आ जाएगा one square plus two square plus three square up to n square और नीचे कितना आ जाएगा one plus two plus three up to up to n. तो इसको हल कर दीजिए, सॉल्व कर दीजिए, तो n into n plus one two n plus one upon six n into n plus one by two. Okay, n plus one से n plus one cancel, n से एन कैंसिल, तो करेक्ट आंसर कितना आ गया two n plus one by three. इसको आप लोग चाहें तो मेमोराइज भी कर सकते हैं, two n plus one by three जो होता है वेटेड मीन होता है एन नेचुरल नंबर का। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, the line passing through the point this, the line passing through the point this, ये दो लाइन, दो लाइनों से होने वाली जाने वाली लाइन है, दो पॉइंट से होके, एक है फाइव वन ए और एक है थ्री बी वन। ओके, और यहाँ से देखिए वाई जेड प्लेन है, ये कौन सा प्लेन है, वाई जेड प्लेन है। ये लाइन इसको कितने में काट रही है, जीरो सेवनटीन अपॉन टू और माइनस थर्टीन बाई टू, ठीक है ना। तो कह रहा है कि बताइए <clears throat> कि वाई जेड प्लेन को जो है इस रेशो इस <clears throat> काट रही है, तो बताइए ए और बी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे। तो एक काम करिए, देखिए सबसे पहले देखिए ये अपने पास कौन सी कौन सा प्लेन है, वाई जेड प्लेन है। तो आपको मैंने ट्रिक बताई थी कि जो वाई जेड प्लेन होता है वो दो ज्वाइन को किस रेशो में काटता है, वो काटता है minus x one upon x two में। ओके, तो यहाँ पे एक्स वन की जगह कितना है फाइव और ये कितना है थ्री, मतलब रेशियो जो बनेगा वो कितना बनेगा माइनस फाइव रेशियो थ्री। ये देखिए आपकी यहाँ तक की मेहनत पूरी पूरी पच गई, आपके पास कितना हो गया माइनस फाइव रेशियो थ्री। अब इसके बाद सेक्शन फार्मूला लगाइए, फाइव रेशियो थ्री पुट कर दीजिए और आपके पास क्या आ जाएगा, पहले आ जाएगा बी कोऑर्डिनेट, क्योंकि बी कोऑर्डिनेट आपका ये वाला कोऑर्डिनेट आपको फाइंड करना है, ठीक है ना। तो इसको मदद से, इसकी मदद से, इसकी मदद से, और आपके पास जो रेशियो है वो तो है ही है, रेशियो आपके पास जो है उसकी मदद से आप जो है कोऑर्डिनेट बी निकाल लेंगे। इसी तरीके से आप जो है कोऑर्डिनेट ए फर्स्ट भी निकाल लेंगे, बी लैम्डा प्लस वन। पहला आपने थ्री लैम्डा प्लस फाइव वाला निकाला है, ओके, इससे तो रेशियो आ गया, बी की वैल्यू निकाल ली है। फिर इसके बाद ए ये वाला कोऑर्डिनेट निकालना है, तो अगेन ये जो कोऑर्डिनेट है, ओके, अगेन ये वाला जो कोऑर्डिनेट है वो किस, ये जो वाला कोऑर्डिनेट है वो किसमें ब्रेक कर रहा है, लैम्डा रेशियो वन में, लैम्डा रेशियो वन में, ठीक है ना। तो हो गया। फिर से जेड कोऑर्डिनेट के लिए तीसरे वाले के लिए फॉर्मूला लगा दीजिए, ओके, वो कितना दिया है देखिए, लैम्डा रेशियो वन के लिए सेवनटीन दिया है माइनस थर्टीन बाई टू, तो माइनस थर्टीन बाई टू यानी कि जेड कोऑर्डिनेट के लिए फॉर्मूला लगा दीजिए। क्या बताऊँ इसमें बहुत ही सिंपल है, कुछ है ही नहीं करने जैसा। Find if a matrix A, then इसके बाद आपको कह रहा है कि मैट्रिक्स दिया गया three A cube plus two A square two square plus five A plus I, तो आपको कह रहा है इनवर्स ऑफ आई निकालना है। देखिए कैसे निकालेंगे, ए दिया, पूरा मैट्रिक्स दिया हुआ है, आई को रोल करके किनारे करके बाकी सबको इधर ले जाइए। ओके, अब क्या करेंगे आप इसमें ए इनवर्स का मल्टीप्लाई कर देंगे। ए इनवर्स का मल्टीप्लाई करने से पोस्ट मल्टीप्लिकेशन आपने मल्टीप्लाई किया है, इस तरीके से आ जाएगा। ओके, तो A inverse equal to minus of three A square plus two A plus five A plus two A minus of three A square plus two A plus five A, तो ये आंसर हो गया। बहुत ही ईजी सवाल है, इसमें कुछ कराने जैसा है ही नहीं है, इसलिए अपन इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन थोड़ा ठीक समझ में आ रहा है। If one root of the quadratic equation is this then the quadratic equation will be. भाई साहब देखिए, अगर एक रूट आपको दिया गया है थ्री प्लस फोर आई, तो अगला रूट ऑटोमेटिकली कितना होगा, थ्री माइनस फोर आयोटा होगा, तो सम ऑफ द जीरोस कितना हो जाएगा, three three six. Okay, sum of the zeros कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। और मेरे को सिक्स जो है सम ऑफ द जीरोस केवल पहले नंबर में दिख रहा है, तो इसका एक मिनट एक minute, sum of the zeros equal to कितना हो जाएगा, थ्री प्लस फोर आई और थ्री माइनस फोर आई, दोनों का जीरोज अपन को दिख रहा है किसमें, sum of the zeros that is equal to minus C upon A, तो भाई फर्स्ट होना चाहिए x square plus six x plus पच्चीस, एक minute, x square plus six x plus पच्चीस, sum of the zeros three plus four iota three minus four iota, हाँ देखिए यहाँ पर क्वेश्चन वाले ने भाई साहब फार्मूला ही गलत लगाया, इसलिए आंसर गलत आ गया उसका। X square minus alpha plus beta होता है, इसलिए क्या होगा, माइनस सिक्स होगा, ठीक है ना। तो इसलिए अल्फा प्लस बीटा जो है, अल्फा माइनस बीटा, ये तो ठीक आ रहा है, रूट्स का सम तो ठीक आ रहा है, मगर फार्मूला गलत लगाया था, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, ए ऑप्शन होगा, ठीक है ना, हमारा सही था आंसर। ओके चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला question 94, let P N P N such that two N less than one into two into three कह रहा है कि बताइए कौन सा सेटिस्फाई करेगा। तो एन की वैल्यू देखते जाइए, पुट करते जाइए। सीधे मैं चार पे आता हूँ, देखिए तो दो की पावर चार कितना होता है, टू की पावर फोर होता है sixteen, sixteen less than one into two into three into four, okay four तक चलेगा, तो वन टू जा टू, थ्री जा थ्री जा थ्री और फोर जा थ्री फोर जा <clears throat> ओके, तो वन टू जा टू, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, बिल्कुल सही। तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। बाकी के कोई भी सेटिस्फाई नहीं कर रहे हैं, आप डाल करके देख लीजिएगा, इसलिए करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा, फोर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगले क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, मगर ये जो तरीका इसमें दिया गया है वो ज़्यादा अच्छा है। कह रहा है एफ एक्स इक्वल टू इतना जो है ये मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग फंक्शन है in the largest possible interval, इतने में ये जो है ये मोनोटोनिकली कैसा फंक्शन है, डिक्रीजिंग फंक्शन है, समझ गए ना, मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग फंक्शन है, मतलब इतने पार्ट में जो इसकी वैल्यू होती है वो लेस देन जीरो आती है, इतने पार्ट में इसका जो डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, लेस देन जीरो आता है। तो चलिए देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। हाँ कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, देखिए अपने आप में। सबसे पहले हमें दिया गया है एफ एक्स इक्वल टू इतना इतना इतना, एफ डैश एक्स निकाल लिया। Okay, f x is decreasing function in the largest point of interval, therefore इसकी जो वैल्यू होगी इस इंटरवल में क्या होगी, लेस देन जीरो होगी। बट यदि इसके बाहर के इंटरवल की बात की जाए तो इसके बाहर का इंटरवल कितना बनेगा, एक बनेगा माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस टू, और एक बनेगा कितना, आ, एक बनेगा कितना माइनस टू बाई थ्री से लेकर के इन्फिनिटी, ये रहेगा। तो अगर इसके बीच के इंटरवल में इसकी वैल्यू डिक्रीजिंग है, ओके, इसके बीच के इंटरवल में इसकी वैल्यू डिक्रीजिंग है, तो ये जो दो पॉइंट हो रहे हैं, एक है माइनस टू और एक प्लस टू बाई थ्री, इन पर इसकी वैल्यू कितनी होगी, है ना, इसका इस, इस पर इसकी वैल्यू जो है एफ डैश एक्स की वैल्यू इस पर क्या है, लेस देन जीरो है। तो आंग जो बाकी की जो चीज़ें बन गई हैं, बाकी जो इंटरवल बन गए हैं, उस पर फंक्शन क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। तो इक्वल टू जीरो किस पॉइंट पर हुआ करता है, जिनको आप कंसीडर नहीं करते हैं, ओके, जिन पर आपका फंक्शन रेस्ट करता है, यानी क्रिटिकल पॉइंट। तो देखने में लग रहा है क्या कि माइनस टू क्रिटिकल पॉइंट है और plus two by three critical point है, ओके, तो माइनस टू और plus two by three critical point है, मतलब माइनस टू पर और प्लस टू बाई थ्री पर ये जो फंक्शन है इसकी वैल्यू कितनी होगी, जीरो होती होगी। माइनस टू और माइनस टू बाई थ्री पर फंक्शन की वैल्यू कितनी हो रही होगी, जीरो हो रही होगी, ओके, तभी तो इनमें क्रिटिकल पॉइंट आएगा। मतलब ये जो फंक्शन, ये जो माइनस टू और माइनस टू बाई थ्री है, क्या होंगे इसके रूट्स होंगे, क्या होंगे इसके रूट्स होंगे।
तो भाई क्या फॉर्मूला लग जाएगा, alpha into beta equal to c upon a, alpha into beta यानी कि प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स। तो यहाँ पे देखो सी अपॉन ए मतलब कितना है लैम्डा बाई थ्री, और lambda by three equal to alpha into beta minus two into minus two by three, तो माइनस टू माइनस टू कितना हो गया माइनस फोर अपॉन थ्री, तो lambda by three equal to हो गया फोर बाई थ्री। तो सॉल्व करने पर लैम्डा की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास में, फोर आ गई। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, तो बच्चों से दसवीं क्लास से करते आ रहे हैं, इसमें बताने जैसा कुछ भी नहीं है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 97, एक सेकेंड, हाँ ये देखिए, तो इस क्वेश्चन में कुछ भी ऐसा नया नहीं है जो बताया जाए आपको, क्लास टेन से करते आ रहे हैं। देखिए टेन है, वन है, टू है, तो कहाँ तक सीरीज जाएगी फोर्टी फाइव तक, और इसके आगे एट्टी नाइन तक है, तो टेन से टेन एट्टी नाइन कैंसिल हो जाएगा because tan theta into cot theta equal to one, कुछ इस तरीके से। केवल आपके पास बीच में सही सलामत एक ही टर्म बचेगा जिसका नाम है टेन फोर्टी फाइव, और उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी वन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि x square plus three x plus thirty two plus इतने को सेटिस्फाई करने वाली वैल्यू बताइए, एक्स की वैल्यू। तो देखिए सबसे पहले मेरे पास चारों ऑप्शन में दो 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 पाँच है, केवल वन है जो मैच नहीं कर रहा है, तो मैं वन को पुट करूंगा, कहीं एक ऑप्शन मैच कर गया तो यही आंसर हो जाएगा। तो वन का square one plus three plus thirty two तैंतीस तीन चौंतीस एक पैंतीस, ये हो गया रूट थर्टी फाइव प्लस नहीं बत्तीस तीन पैंतीस और ये रूट छत्तीस, तो रूट थर्टी सिक्स हो गया, और प्लस कितना हो गया पाँच और तीन आठ, आठ और एक कितना नौ, आठ एक नौ नौ हो गया है ना, नाइन। तो ये देखते हैं कि क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो छत्तीस का हो गया छः और इसका हो गया तीन इक्वल टू नौ, वाकई में सेटिस्फाई कर रहा है, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा डी, ठीक है ना। बाकी इसको सॉल्व करने का तरीका ये देखिए, जैसे आप इलेवेंथ क्लास में सॉल्व वगैरह करते थे उस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है देखिए, range of the function one minus mod x minus two किस तरीके से निकाला जाएगा। तो आप जानते हैं mod of x minus two जो होता है ऑलवेज ग्रेटर देन और इक्वल टू क्या होता है, जीरो होता है। ओके, तो minus x minus two always less than और इक्वल टू जीरो, तो वन ऐड कर दिया है, तो one minus x minus two क्या हो जाएगा, ऑलवेज लेस देन और इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। मतलब इसकी वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से चलेगी, वन तक चलेगी, तो आंसर नंबर इसका कितना हो जाएगा नाइन्टी नाइन का थ्री, डन। अगला क्वेश्चन है the value of the function this if x equal to इतना। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या किया जाता है, एक्स प्लस टू को इधर लेकर के आइए, x plus two equal to under root three out है, हम्म थ्री आयोटा, और इसके बाद इसको स्क्वायर कर दीजिए, तो x square plus four plus कितना हो जाएगा, plus four x equal to three का स्क्वायर कितना हो जाता है भाई सब थ्री, और आयोटा स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा माइनस वन। ओके, तो माइनस थ्री हो गया, तो यहाँ पर आ गया x square plus four x plus seven equal to zero. Okay, x square plus four x plus seven. अब इसको आप क्या करिए, इस वाली चीज़ से नीचे वाली चीज़ से ऊपर वाले को डिवाइड कर दीजिए, और जो रिमाइंडर आता है वही आंसर होता है। तो यहाँ पर रिमाइंडर कितना आ रहा है देखिए, यहाँ पर रिमाइंडर आ रहा है ट्वेंटी फाइव, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा ट्वेंटी फाइव। तो ये था हमारा kvs2017 का पूरा सोल्यूशन। मैंने सुपर फास्ट रफ्तार में पूरा सोल्यूशन कराया है एंड I hope आप लोग को बड़े अच्छे समझ में आया होगा। ओके, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका महत्वपूर्ण कीमती समय देने के लिए। करना क्या है आप लोग को, आपको ये सारे सोल्यूशंस एक बार फिर से कॉपी में लगाने हैं, चेक करने हैं, और कहीं पर कोई दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, उस पर कमेंट करना ना भूलें। बहुमूल्य समय देने के लिए पुनः है एक बार सभी देवियों सज्जनों को नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।